नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज हम बड़ा सर आपके लिए खास टॉपिक है, क्योंकि काफ़ी जो नए ऑनर्स होते हैं जिन्होंने अभी नई नई गाड़ियां खरीदी है, चाहे कोई सी भी गाड़ी हो, नई गाड़ी अगर आपने ली है, मैक्सिमम गाड़ियों में आपने ध्यान दिया होगा तो आपके इंजन बेस है जिस टाइम पे आप इग्निशन ऑन करते हैं, जब चाबी, देखो तीन चार मोड होते हैं, एसेसरीज होता है और एक इग्निशन ऑन मोड होता है और उसके बाद में आप क्रैंक लगाते हैं, मतलब सेल्फ लगाते हैं, वो वापस फिर रिटर्न पे चाबी आपकी इग्निशन पे आ जाती है, ऑन पे आ जाती है। तो जब भी आप इग्निशन ऑन करते हैं, जिस टाइम पे सारी लाइटें आ जाती हैं क्लस्टर मीटर में, उस टाइम पे आपने ध्यान दिया होगा कि आपके इंजन बे से, मतलब हुड के नीचे से कुछ साउंड आती है, एक बीप की टी करके एक साउंड आती है, मतलब बहुत कॉन्टिन्यूसली वो साउंड चलती रहती है। काफ़ी लोगों ने, कुछ लोग नोटिस करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं। तो काफ़ी लोग मेरे को सवाल भी किए थे कि सर वो साउंड किस चीज़ की है, और एक साउंड और आती है आपके इंजन बेसे में, में से ही, जिस टाइम पे आप चाबी ऑन करते हैं, इग्निशन ऑन करेंगे, तब कट कटक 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 की साउंड आती है। तो कटक कटक की जो साउंड आती है कटकट की, वो आपके थ्रोटल प्लेट की होती है। थ्रोटल बॉडी देखो, आजकल जितनी भी गाड़ियां आ रही हैं, सभी गाड़ियों में, ऑलमोस्ट सभी गाड़ियों में, जितनी भी नए मॉडल की गाड़ियां आ रही हैं, सब में जो थ्रोटल बॉडी आपकी लग रखी है वो है इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी, और वो इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल होती है। वहाँ पे कोई भी एक्सीलेटर केबल नहीं लग रखी है कि जो कि मैकेनिकल उसको कंट्रोल कर सके। ईसीएम ही आपका थ्रोटल बॉडी को, मतलब थ्रोटल प्लेट को कंट्रोल करता है। तो जिस टाइम पे आप इग्निशन ऑन करते हैं, पहले तो वहाँ पे री लर्न प्रोसीजर जो है वहाँ पे होता है। री लर्न का प्रोसीजर का मतलब ये है कि जब भी आपकी गाड़ी अभी आप स्टार्ट करेंगे तो पहले आइडल पे आएगी, ऐसा तो है नहीं कि चाबी ऑन करते तुरंत भागेगी। <clears throat> तो पहले इंजन को स्टार्ट करना है, स्टार्ट करने के लिए उसको एयर भी चाहिए, फ्यूल भी चाहिए। तो फ्यूल की सप्लाई का काम तो चलो इंजेक्टर कर रहे हैं, अब एयर कहाँ से जाएगी? आपकी जाएगी थ्रोटल बॉडी में से होके। तो उस कितनी एयर जानी चाहिए उस आरपीएम को कंट्रोल करने के लिए, उसके लिए थ्रोटल प्लेट पहले एडजस्ट होती है। तो उसका एंगल एक मतलब इतनी खुलनी, क्योंकि वहां पे एक चीज़ और बता दूं, काफ़ी लोगों को ये डाउट आता है कि आपने काफ़ी वीडियोस देखी होंगी बहुत सारी यूट्यूब पे कि अगर आपकी गाड़ी आइडलिंग पे सही नहीं है, रफ आइडल अगर आपकी गाड़ी का, तो आप थ्रोटल बॉडी क्लीन कर लीजिए। अगर थ्रोटल बॉडी क्लीन करने से नहीं होता है तो आपका आईएसी वाल्व होता है, तो आईएसी वाल्व को आप कंट्रोल कर लीजिए। अब जो भी इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी जितनी भी गाड़ियां आ रही हैं जिनमें इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी है, वहां पे आईएसी वाल्व नहीं होता है मैक्सिमम गाड़ियों में। हालांकि टोयोटा की कुछ गाड़ियां हैं वहां पे अभी भी आईएसी वाल्व है इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी में भी, बट मैक्सिमम गाड़ियों में 99% गाड़ियों में जिनमें इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी लगी है वहां पे आईएसी वाल्व नहीं है। अगर आप कोशिश भी करेंगे ढूंढने की, आपको मिलेगा नहीं, वहां पे कोई आईएसी वाल्व नहीं है, मतलब बाईपास वाल्व नहीं है वहां पे। तो जो एयर का फ्लो है आइडल के टाइम पे, उसको कंट्रोल करती है आपकी थ्रोटल प्लेट ही इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी के केस में। तो उसको खुलना पड़ेगा, हल्का सा थोड़ा सा एंगल खुलना पड़ेगा। ऐसा तो है नहीं अगर पूरी खुल जाएगी तो एयर बहुत ज़्यादा चली जाएगी।
तो उसके लिए आपका जो ईसीएम होता है, वहाँ से वोल्टेज जाती है इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी की मोटर को। वो मोटर आपका जो वहाँ पे एक गियर लगा होता है छोटा सा, वो डिसाइड करता है एंगल। तो आपकी थ्रोटल प्लेट उस एंगल पे खुलनी चाहिए। तो जब तो आप इग्निशन ऑन करते हैं तो कटक कटक की जो साउंड आती है वो आपके थ्रोटल प्लेट की होती है। उसके बाद में जो बीप की साउंड आती है, वो जो एंगल डिसाइड किया है आरपीएम मतलब स्टेबल करने के लिए, मतलब इंजन स्टार्ट करने के लिए, या फिर ये बोल लीजिए कि आइडलिंग पे रखने के लिए, उस एंगल पे आपकी थ्रोटल प्लेट जो होती है, बटरफ्लाई वाल भी बोलते हैं उसको, वो थ्रोटल प्लेट जो है वो डिसाइड होती है, उस एंगल पे वो खुली रहेगी, वो एकदम पकड़ के रहेगी वहाँ पे। अब मोटर जो है वो उसको एकदम होल्ड करके रखी हुई है, तो वो आपकी जो साउंड आती है, बीप की साउंड जो आती है, टी करके जो साउंड आती है, वो आती है आपके थ्रोटल बॉडी में से, क्योंकि मोटर जो है वो आपके थ्रोटल प्लेट को होल्ड करके रखी हुई है। तो क्या इस साउंड से आपको घबराना चाहिए? बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए, ये बिल्कुल नॉर्मल है आपकी गाड़ी में, एकदम नॉर्मल है, कोई इसमें समस्या नहीं है। बट एक समस्या आती है, कब आती है? अगर आप बहुत देर तक, जैसे कुछ लोगों को आदत होती है कि आप म्यूजिक सुन रहे हैं गाड़ी में, आपने गाड़ी स्टार्ट नहीं कर रखी है, एक तो देखो अगर एसेसरीज मोड पे अगर आपकी चाबी है तब तो ठीक है, अगर आपने इग्निशन ऑन करते कर, करने के बाद में अगर आप म्यूजिक वगैरह सुन रहे हैं, आपकी गाड़ी बहुत देर तक खड़ी है और वो बीप की साउंड भी आपको लगातार आ रही है, तो अगर बहुत देर तक आप इस कंडीशन में गाड़ी रखते हैं तब आपको दिक्कत आने वाली है, क्योंकि उससे थ्रोटल बॉडी पे असर पड़ता है। कैसे असर पड़ेगा? क्योंकि मोटर जो है आपकी प्लेट को होल्ड करके रखी हुई है, वहाँ पे प्रेशर जो है वो कॉन्टिन्यूसली बना रहता है। अब ये साउंड कब चली जाती है? जिस टाइम पे आप इंजन अपना स्टार्ट कर देंगे तब आपकी ये साउंड चली जानी चाहिए, नॉर्मली चली जाती है, क्योंकि उसके बाद में फिर आपका जो एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर होता है, एपीपीएस जिसको बोलते हैं, वो आपका लगा रहता है। जो एक्सीलेटर पेडल है ना आपकी गाड़ी का, वो एक्चुअल में एपीपीएस है, वो फिर डिसाइड करता है आपकी थ्रोटल प्लेट की मूवमेंट को। तो ये जो आपकी, जैसे आप इंजन ऑन करेंगे, जिस टाइम पे आप स्टार्ट कर देंगे गाड़ी को, स्टार्ट करने के बाद में हल्का फुल्का रैप अप करेंगे तो ये साउंड चली जाती है। तो घबराना नहीं है, ये साउंड बिल्कुल नॉर्मल है और इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी में से आती है, ये कोई भी समस्या नहीं है आपकी गाड़ी में, ये सही है, ये चीज़ें सब सही है। तो आशा करता हूँ आप छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।